नमस्कार दोस्तों, मोटिवेशल मंत्रा में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है मेरी ये बात हमेशा ध्यान रखना और दोस्तों, इस बात से कुछ फरक नहीं पड़ता कि भार की इमारत कैसी है क्योंकि संस्ता तो उसके अंदर काम कर रहे लोगों से बनती है इसलिए कभी किसी को भी कुईकली जज मत करना क्या पता इसका नुक्सान आपको भविश्य में भुगतना पड़े और बहुत कड़वी बात कही है किसी ने कि मनुश्य अपना दुख तो किसी ना किसी परकार बरदाश कर लेता है परंतु दूसरों का सुख उससे बरदाश नहीं हो पाता और इनसान इतना बिमारियों से नहीं थकता जितना उसे कई बातों की चिंता थका देती है इसलिए हमेशा चिंता से दूर रहो क्यूंकि ये आपके सोचने और समझने की शमता को कम कर देती है किसी के आने या जाने से जिंदगी नहीं रुकती बस जीने का अंदास बदल जाता है और मुझे साप उसे डर नहीं लगता इनसान उसे लगता है क्यूंकि साप अपने बचाओ के लिए ढसता है और इनसान अपने फाइदे के लिए और दोस्तों जीवन में हमेशा अपने व्यक्तित्व को बड़ा बनाने के लिए इन ब्रांडेट चीजों का ही इस्तिमाल करना होटों के लिए सत्ये आवाज के लिए प्राथना आखों के लिए दया हाथों के लिए दान हिर्दे के लिए प्रेम चहरे के लिए हसी और बड़ा बनने के लिए माफी आपका जीवन सफल हो जाएगा और दोस्तो अपना गणित हमेशा सीधा और सरल रखना कि जहां कदर नहीं वहां जाना नहीं जो पच्टा नहीं वो खाना नहीं जो सत्थे पर रूट जाए उसे मनाना नहीं जो नजरों से गिरे उसे दुबारा उठाना नहीं मोसम जैसा जो बदल जाए ऐसा दोस्त बनाना नहीं ये तकलीफ तो जिन्दगी का हिस्सा है यहाँ पर मुझे डटे रहना है कभी घवराना नहीं और आखरी में कहना चाहता हूं कि आप हमेशा इतने छोटे बनिये कि हर व्यक्ति आपके साथ बैठ सके और आप इतने बड़े बनिये कि आप जब उठें तो कोई बैठा ना रहे उम्मीद है आप सभी को आज की वीडियो ज़रूर पसंद आयोगी तो वीडियो को लाइक और शेर जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब भी मैं मिलूंगा आप से अगली वीडियो में तब तक के लिए मोटिवेशनल मंत्रा साइनिंग ओफ